हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे YouTube चैनल पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने कक्षा दो की हिंदी पुस्तक RIMJHIM 2 का पाठ नंबर एक ऊँट चला इस कविता की व्याख्या देखी थी। आज के वीडियो में हम लोग इसी पाठ का worksheet यानी कि अभ्यास देखने जा रहे हैं, जो कि आपके NCERT बुक से अलग हैं, कुछ extra question answer हैं। तो पहला extra question answer क्या है? सही शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, यानी कि जो खाली स्थान है उस फिलअप एरिया को आपको भरना है। इसके लिए यहाँ पे कुछ ब्रैकेट में कुछ हिंट के लिए दो वर्ड दिए गए हैं, जिनमें से कोई एक सही होगा। पहला यहाँ पर जो फिलअप है वो है ऊँट की पीठ बहुत खाली स्थान होती है, तो यहाँ से हम भरेंगे ऊंची होती है। दूसरा फिलअप है ऊँट हिलता डुलता हुआ बैठता है या चलता है, उत्तर होगा चलता है। तीसरा है ऊँट खाली स्थान में पाया जाता है, तो ऊँट कहाँ पाया जाता है, रेगिस्तान या समुद्र, उत्तर होगा रेगिस्तान में। चौथा है खाली स्थान बोझा ढोने के काम आता है, तो हाथी या ऊँट कौन सा इस चैप्टर में था जो बोझा ढो रहा था, तो इस चैप्टर के अनुसार उत्तर होगा ऊँट बोझा ढोने के काम आता है। अगला यहाँ पे प्रश्न है बच्चों, सही कथन पर सही का चिन्ह एवं गलत पर गलत का चिन्ह लगाएं। तो अगर कथन सही है, स्टेटमेंट सही है तो हमें सही चिन्ह लगाना है, अगर गलत है तो गलत लगाना है। तो चलिए पहला स्टेटमेंट हम लोग देखते हैं। ऊँट की पीठ पर कुबर बना होता है, बिल्कुल सही है ये। दूसरा है बालू में ऊँट नहीं चल सकता, ये भी बिल्कुल ये गलत है। बालू पर ऊँट बहुत अच्छे से चल पाता है, लेकिन ये स्टेटमेंट बोल रहा है कि ऊँट नहीं चल पाता है, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है। ऊँट के पैर बहुत गद्देदार होते हैं, इसलिए वो बालू पे बड़े आसानी से चल सकता है। तीसरा यहाँ पर कथन है, स्टेटमेंट है, ऊँट की गर्दन छोटी होती है। तो ये हम लोगों ने क्या देखा कि ऊँट की गर्दन बड़ी लंबी होती है, लेकिन यहाँ लिखा है छोटी, तो ये जो स्टेटमेंट है, कथन है, ये गलत है। अगला यहाँ पर है स्टेटमेंट, ऊँट कई दिन तक बिना पानी के रह सकता है, तो ये तो बिल्कुल सही है। हम लोगों ने इस पाठ में पढ़ा था कि ऊँट जो है वो बहुत दिन तक बिना पानी पिए रह सकता है, तो ये कथन बिल्कुल सही है। अगला अब यहाँ पर प्रश्न है आपके लिए बच्चों, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दे। तो जो प्रश्न है उसका उत्तर आपको लिखना है। प्रश्न क्या है पहला, ऊँट से हम क्या काम लेते हैं। तो इस कविता में क्या कहा गया है, ऊँट बोझा ढोने के काम आता है, तो यहाँ पर हम उत्तर लिखेंगे ऊँट से हम बोझा ढोने का काम लेते हैं।
अगला यहाँ पर प्रश्न है, ऊँट कैसे चलता है? तो कविता में क्या बताया गया है? ऊँट हिलता डुलता चलता है। तीसरा प्रश्न है यहाँ पर, क्या बालू में ऊँट फंस जाते हैं? तो नहीं, उनके पैर गद्देदार होते हैं। तो उत्तर हम लिखेंगे, बालू में ऊँट नहीं फंसता है। क्यों बच्चों? क्योंकि उन, उसके पैर जो हैं वो गद्देदार होते हैं, इसलिए वो बालू पर बड़े आसानी से चल पाता है। अगला यहाँ पर प्रश्न है, ऊँट की तरह बोझा ढोने वाले जानवरों के नाम सोचकर लिखें। तो कुछ और जानवर के नाम आपको लिखना है, जैसे कि बैल, घोड़ा, हाथी, गधा, ये सब बोझा ढोने का काम करते हैं। अगला यहाँ पर प्रश्न है, सही विकल्प पर सही का निशान लगाएँ। विकल्प का मतलब होता है मल्टीपल चॉइस। तो यहाँ पर आपको जो फिलअप है वो मल्टीपल चॉइस यहाँ पे आंसर दिया गया है, एक, दो, तीन, चार, इनमें से कोई एक सही है जो यहाँ पर सही तरह से फिट होगा। तो यहाँ पर पहला क्या है फिलअप, ऊँट की गर्दन खाली स्थान होती है। तो आपको बच्चों यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से आपको चूज करना है। तो यहाँ पर होगा ऊंची, ऊँट की गर्दन ऊंची होती है। तो यहाँ पर हम टिक का मार्क लगा देंगे। अगला है यहाँ पर ऊँट से हम क्या काम लेते हैं? तो हमें यहाँ ऑप्शन में देखना है मनोरंजन का, पहरेदारी का, बोझा ढोने का। हाँ, ये बिल्कुल सही है, बोझा ढोने का काम लेते हैं। अगला है ऊँट कहाँ पाया जाता है? तो पहला है पानी में, दूसरा है ठंडे प्रदेशों में, तीसरा रेगिस्तान में और चौथा पहाड़ों पर। उत्तर होगा रेगिस्तानों में पाया जाता है। अगला यहाँ पर प्रश्न आपसे पूछा गया है, ऊँट का कुबर कहाँ बना होता है? सिर पर, पीठ पर, पैर पर या गर्दन पर? उत्तर होगा पीठ पर। अब आगे यहाँ पर आपके लिए एक एक्टिविटी दिया गया है। दिए गए ऊँट के चित्र में रंग भरिए एवं उसके शरीर के अंगों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, डॉट डॉट की सहायता से उसे आपको पेंसिल से कंप्लीट करना है और इस पूरे पार्ट में आपको क्या करना है, कलर भरना है। साथ ही साथ आपको इसके बॉडी पार्ट जो हैं उन बॉडी पार्ट का आपको नाम भी लिखना है। तो इस तरह से आप इसमें, मैं बस एग्जाम्पल दिखा रही हूँ, आपको रंग भर देना है कंप्लीट करने के बाद और फिर आपको इसके बॉडी पार्ट को नाम लिखना है। तो ये इसका क्या है, ये इसका कुबर है, इसे कान बोलते हैं, ये इसका माउथ है यानी मुंह है, और ये इसका गर्दन नेक है, ये इसका टेल यानी कि पूँछ है, और साथ ही साथ नीचे भी कुछ पार्ट हैं जिसे हम देखते हैं, ये इसका पैर है और ये इसका खुर है। आगे क्या लिखा हुआ है फिर प्रश्न, सोच कर बताओ कि ऊंट से भी ऊंचा जानवर कौन सा होता है। तो बच्चों ऊंट से भी ऊंचा जानवर कौन होता है? वो होता है जिराफ। अगला प्रश्न है, चार ऐसे जानवरों के नाम लिखे जो ऊंट के नीचे से निकल सकते हैं। तो ऊंट तो बड़ा है तो उसके नीचे से कौन कौन जानवर निकल सकता है? बिल्ली निकल सकती है, चूहा, कुत्ता और खरगोश, ये सभी छोटे छोटे जानवर होते हैं तो ये आराम से निकल सकते हैं।
अगला प्रश्न है, मिलते जुलते शब्द लिखें, यानी कि राइमिंग वर्ड वाले आपको वर्ड यहाँ पे लिखने हैं। तो बालू, आलू, भालू, ये तीनों मिलते जुलते शब्द हैं। करवट, दिखावट, मिलावट मिलते जुलते शब्द हैं। फंसना, हंसना, कसना, ये मिलते जुलते शब्द है। हिलता, खिलता, यहाँ पर ता है, खिलता और मिलता, ये सभी राइमिंग वर्ड हैं। यहाँ पर है ऊँट, तो यहाँ पे हो जाएगा घूंट, है ना, यहाँ पे क्लियर उतना आया नहीं है। और साथ ही साथ हम लिख सकते हैं सूट जो हम पहनते हैं। अच्छा, आगे यहाँ पर हो जाएगा अगला प्रश्न है आपके लिए, इन जानवरों में सबसे छोटा और सबसे ऊंचा कौन है, नाम लिखे। तो यहाँ पे कुछ जानवरों के चित्र दिए हुए हैं, चार जानवर है। इसमें से आप देख सकते हैं पहला कुत्ता है, दूसरा चूहा है, फिर घोड़ा है और जिराफ है। तो इसमें सबसे छोटा जानवर कौन है बच्चों? सबसे छोटा जानवर चूहा है और सबसे ऊंचा जिराफ है। तो अब हमको यहाँ पे इस चीज़ को लिख देना है, सबसे ऊंचा जिराफ और सबसे छोटा जो है वो चूहा है, ठीक है ना। तो इस चीज़ को हमें यहाँ पर लिख देना है। अब और कुछ आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है, इसे भी जानें। ऊँट की पीठ पर बने ऊंचे भाग को क्या कहते हैं? कुबड़ कहते हैं। ये बात आपको याद रखना है। ऊँट कई दिनों तक बिना खाए पिए रह सकता है, ये भी ध्यान देने वाली बात है। ऊँट के पैर के पंजे चौड़े और गद्देदार होते हैं, इसलिए वो आराम से बालू पे रेगिस्तान में चल पाता है। और ऊँट को बच्चों रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। तो इस तरह से इस पार्ट का worksheet कंप्लीट हुआ। उम्मीद है आपको ज़रूर इससे लाभ मिलेगा। तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दोस्तों के साथ कमेंट कीजिएगा। और अगर आपने पिछले किसी वीडियो को मिस किया है तो इस वीडियो के लिंक प्ले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक उपलब्ध मिलेगा, आप उसे क्लिक करके पिछले किसी वीडियो को देख सकते हैं जो कक्षा दो से रिलेटेड होगा। साथ ही साथ कक्षा एक से दस तक का सभी चैप्टर का वीडियो आपको उपलब्ध मिलेगा, आप उसे खुद भी देख सकते हैं, दोस्तों को भी बता सकते हैं। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।